ये छोटी सी बच्ची जो पढ़ाए के साथ सद घर का सारा काम स्कूल जाने से पहले निपटाती है साथ ये अपनी दाधी के लिए खाना बना कर स्कूल पहुंचती है तो उसे लेट हो जाती है अब टीचर बहुत नारास होती है फिर इसे चड़ी से मारती है साथ ही उसे धूप में खड़े होने का punishment भी देती है अब जब next period में teacher class में सब बच्चों को एक सवाल करने को देती है तो सबसे पहले इस बच्ची ने solve किया अब lunch break में सारे बच्चे खाना खा रहे होते हैं मगर वो जल्दी में अपने लिए खाना बना ही नहीं पाई थी next day बच्ची फिर late हो जाती है मगर इस बार teacher बच्ची के daily late होने की वज़े जाना चाहती थी तो वो principal सरसे भी ये discuss करती है और फिर उसी दिन चुटी के टाइम वो बच्ची के पीछे उसके घर पहुंसती है अब जब वो दर्वाजे को खटखटाती है तब दादी दर्वाजा कोलती है अब teacher दादी से बच्ची के रोज देर आने का कारण पूछती है और ये सुनते ही बच्ची रोने लगती है अब teacher को दादी बताती है इस कोरोना महमारी के समय इसके माता पिता गुजर गय थे इस कारण बच्ची घर का सारा काम निप्टा कर आती है और उसे लेड हो जाता है और सचाय जानकर ये teacher रोने लगती है